अबसकार दोस्तों स्वागत है आप सबका दोस्तों इस वीडियो को बस आप लोग 2-3 मिनट तक बिने इस किप के कांटीनिव देख कर जाना क्योंकि इस वीडियो के अंदर दोस्तों मैं आप लोग को बताने वाला हूँ अगर आप भी दोस्तों अपने यूटूब चैनल पे वीडियो अपलोड करकर के बिल्कुल ही ठक चुके हो और दोस्तों आपके वीडियो पे व्यूज नहीं आते सबस्क्राइबर नहीं आते आप दोस्तो परिशान हो गए हो निरास हो गए हो तो दोस्तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को दोस्तो एक ऐसा जवरजस्त तरीका बताने वाला हूँ जिससे की दोस्तो आपके हर एक वीडियो पे विव जाएंगे और दोस्तो हर एक वीडियो पे सब्सक्र और दोस्तो आप लोग इस चैनल पर मेरी फ़र्ष्ट विडियो को देख रहे हो अब दोस्तो आप लोग ऐसा सोच रहे होंगे अपने मन में कि मेरा यूटूब चैनल पर मेरी फर्ष्ट वीडियो है और मैं आप लोग के साथ यूटूब टिप्स सेर कर रहा हूँ तो दोस्तो ऐसा आप लोग बिल्कुल ही मत सोचिए क्योंकि दोस्तो एक और मेरा चैनल है जो प्राइमरी चैनल है दोस्तो अब मैं आप लोग को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा आप उसे भी जाके देख सकते हो उस पर दोस्तो मैं दो साल से काम कर रहा ह हूँ और दोस्तो 55,000 प्लस मेरे सब्स्क्राइबर है और दोस्तो उस पर अच्छा खासा व्यूज भी आता है तो दोस्तो ये जो मैंने सारा एक्स्प्रियेंस जो भी गें किया है दोस्तो वो चीजे मैं आप लोग के साथ इस चैनल पे सेयर करूँगा तक कि दोस्तो मेरी पाइटवी स्टुडियो ऊपर कर लिया हूं और दोस्तो यहाँ पे डैसबोड के नीचे आपको दोस्तो बहुत चीज़े मैं आप लोग को दिखाने वाला हूं दोस्तो जो चीज़े मैं आप को इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं वो चीज़े अगर फोलो कर लोग thereby तो दोस्तो आपके चैनल पे हर एक वीडियो पे वीजो और सब्सक्राइबर आएंगे पहले जो मैं आपको दो-तीन चीजे बताऊंगा आप लोगी से अच्छे से एक बार ध्यान से समझना सबसे पहले आपको दोस्तो यहाँ पे करना क्या है कि जब भी आप अपने यूटूब चैनल ओपेन करते हो बिल्कुल एक नहीं है तो दोस्तो आपको सबसे पहले वहाँ पे कम से कम 20-30-40 वीडियो अपलोड करने ही है ऐसा नहीं होता कि दुस्तो आपने फर्ष्ट वीडियो डाली और वाइरल हो गया ऐसा बिल्कुल नहीं होता है सेकेंड भी नहीं होता थर्ड भी नहीं होता आप जब तक 20-30-40 वीडियो नहीं डालोगे आपकी कोई वीडियो वाइरल नहीं होगी अब यहाँ पे फिर भी वीडियो आपको यहाँ पे इस तरह से ओपेन करना है जो आपका 48 हावर का यहाँ पे एनलेटिक से दोस्तो आपको यहाँ पे यह चीज ओपेन करना है तो यहाँ पे दोस्तो मैं 48 हावर का जो डेटा है वो यहाँ पे ओपेन कर रहा हूं अब यहाँ पे देख सकते हो कि मेर फोटी एट हावर के अंदर जो भी यहाँ पे टोप की वीडियो है दोस्तो फर्स नंबर पे आपको दिख रही होगी आपको यहाँ पे दोस्तो अपने इस पूरे 48 हावर के अंदर जितनी भी वीडियो देख रही है दोस्तो जितनी भी वीडियो आपको दिख रही है यहाँ पे इन में से 5 वीडियो को सेलेक्ट करना है यानि कि दोस्तो उपर से आपको 5 वीडियो को सेलेक्ट करना है और दोस्तो आपको हो सके तो दोस्तो जो first number पे विडियो है उसको послед करना है , यान कि दोस्तो आपको इसी title पे कम से्म 4,5 विडियो continue ठोक देनी है, यान कि दोस्तो आपको per day 4,5 विडियो इस topic पे इसे title पर बना देनी है तो दोस्तो 100% ये वीडियो चलेगी, गैरेंटी के साथ मैं बताता हूँ कि दोस्तो आपके चैनल पर यानि कि दोस्तो इसी टाइप के लोग वीडियो देखना पसंद करेंगे, क्योंकि दोस्तो यहाँ पर जो वीडियो दिख रही है आपकी ये सबसेट टोप वीडियो है, अगर आप इससे रिलेटेड अगर कोई साभी वीडियो बनाते हो तो दोस्तो पक्की चलेगी, अब दोस्तो मैं आपको यहाँ पर जो दूसरा तरीका बताने वाला हूँ कि आप अपने वीडियो पर कैसे वीडियो और सबस्क्राइबर लाओगे, आप लोग इसे थोड़ा ध्यान से एक बार समझना, आपको मैंने दिखाया कि 48 हावर के अंदर जो आपकी most popular वीडियो है, उस पर अगर आप वीडियो बनाओगे वो चलेगी, बट दोस्तो यहाँ पर एक चीज़ा और करना है आपको, जो भी आप keyword find करते हो, यानि जो भी title पर वीडियो बनाते हो, दोस्तो उस title को YouTube पर सर्च करो, और सर्च करने वाद देखो कि उस title पर जो भी वीडियो बनी है, उसका thumbnail कैसा है, उस पर views और subscriber आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं, यानि कि दोस्तो आपको YouTube पर सर्च करना है कि current में, फिलाल महीने, दो महीने के अंदर जिस बंदे ने वीडियो अपलोड किया है, उस बंदे के views और subscriber आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं, और आ रहे हैं तो दोस्तो जो उसका thumbnail है, उससे बेटर आपको thumbnail बनाना है, योकि दोस्तो अगर YouTube पर कोई title सर्च कर रहा है, तो दोस्तो अगर आपका भी टाइटल उसके पास जा रहा है, यानि कि दोस्तो आपका भी वीडियो उसके पास जा रहा है, और उस बंदे का जो पहले से ओल लेडि वीडियो बना रखा है, उसका अगर thumbnail अच्छा होगा तो उसी पे क्लिक करेगा बनाना, उससे आपको अच्छा thumbnail बनाना है, उससे अच्छा आपको वीडियो एडिटिंग करनी है, और उससे ज्यादा आपको experience यानि कि अपना speech देना है, यानि कि जो भी आप चीज़े बताओगे, उस वीडियो का अंदर उन लोगों से अच्छा बताना है, अगर आपने दोस्तो अपनी वीडियो का अंदर ये 2-3-4 चीज़े कर ली, तो दोस्तो आपकी वीडियो पे व्यूज और सब्सक्राइबर आने से कोई नहीं रोग सकता, तो दोस्तो मैं आसा करता हूँ कि आप लोगों को इस वीडियो का अंदर जो मैंने जनकारी दिया है, वो पसंद आई होगी तो प्लीज आप लोग इस वीडियो को लाइक करना, कोमेंट करना, इस वीडियो को ज्यादा सेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं कियो तो रेड़ गलोर का सब्सक्राइब बटन दबागे दोस्तो घंटी के बला आइकन पर प्रेस जरू करा ताकि मैं जब भी इस तरह की कोई नई वुडियो बनाओ उसका नोटिफिकेसन दोस्तो सबसे पहले आपको मिल सके मैं मिलता हूँ दोस्तो आप लोगों से किसी नई इंट्रेस्टिंग कमाल की वुडियो में तब तक के लिए धन्यवाद